देखो, आज से तीन चार दिन पहले amit bhadana ने कुछ स्टोरीज डाली थी जिसमें वो बात कर रहे थे कि ऐसे उनके कंपिटिटर्स उनको नीचे गिराने की कोशिश कर रहे थे एंड इनडायरेक्टली उन्होंने भुवन बाम एंड आशीष को टारगेट किया था और बीबी और आशीष दोनों ने ही कुछ रिप्लाई नहीं किया था एंड कंट्रोवर्सी वही खत्म हो गई थी। बट शाम को मुझे मैसेज आता है मेरे एक सब्सक्राइबर का, उसने मेरे को एक स्टोरी भेजा था किसी आशीष के फैन पेज का एंड उस स्टोरी को देख के मुझे बहुत बड़ा झटका लगा एंड शायद तुम लोग को भी लगे। स्टोरी में लिखा था ये, Guys, Amit is talking shit about Ashu and BB and it's time to come together. वो हमारे आइडल्स है एंड उनको कोई कुछ भी बोले, चाहे वो खुद भगवान ही क्यों ना हो, उससे ही टकरा जाएंगे। कोई उनको कुछ नहीं बोलेगा जब तक उनके लिए हम हैं। नहीं, सीरियसली कोई सेंस है इस बात की? कुछ fanpages मिलके amit bhadana को हेट देने की तैयारी कर रहे हैं। वाह भाई वाह, मैंने तो सोचा था फैन पेज किसी क्रिएटर को सपोर्ट करने के लिए होता है, दूसरे क्रिएटर को हेट देने के लिए होता है, ये तो मुझे पहली बार मालूम पड़ा। एनीवेज, आज हम इन्हीं टॉक्सिक fanpages के बारे में बहुत कुछ डिस्कस करने वाले हैं, सो लेट्स स्टार्ट। ओके, सो तुम लोग किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाओ, वहां पर तुम लोग को बहुत सारे सेलिब्रिटीज के fanpages देखने को मिल जाएंगे। अब किसी किसी सिंगर या एक्टर के fanpages में तो मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स होते हैं। अब ये जो fanpages के मालिक होते हैं ना, कभी-कभी इनके पीछे बहुत जेन्युइन सा फैन छुपा होता है, या तो इसके पीछे कोई चालाक सा आदमी छुपा होता है। अब चालाक से मेरा मतलब क्या है वो तुम लोग को समझ में नहीं आ रहा होगा, सो इसको थोड़ा हम लोग अच्छे से समझेंगे। देखो, सोशल मीडिया पे दो तरह के लोग fanpages बनाते हैं। एक जो जेन्युइन फैन होता है, जो अपने आइडल को जी जान से सपोर्ट करना चाहता है, उसके मूवी या वीडियोस को जी जान से प्रमोट करता है, या तो उसके पीछे कोई ऐसा आदमी होता है जो फैन पेज बनाता है बस फॉलोअर्स के लिए। अब इसको थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। देखो, ये जो चालाक आदमी होते हैं, शुरू शुरू में ये लोग जेन्युइन फैंस की तरह बिहेव करेंगे एंड दूसरे fanpages के पास आएंगे एंड बोलेंगे कि प्लीज़ मेरे को फॉलो कर दो, शाउट आउट दे दो, प्रमोट कर दो, ये वो, मतलब कुछ भी करके ये लोग अपने फॉलोअर्स बढ़ा लेंगे। एंड जब इनके धीरे धीरे फॉलोअर्स बढ़ने लगते हैं तो ये लोग अपने प्राइवेट प्रोफाइल को सामने लाते हैं एंड बोलेंगे कि वहां पर फॉलो कर दो। चलो यहाँ तक तो ठीक है कि बंदा रोज एडिट या पिक डाल के अपने आइडल को सपोर्ट करता है, तो चालीस चालीस या पचास फॉलोअर्स इसके बढ़ गए तो कोई बात नहीं। लेकिन इसके बाद असली खेल स्टार्ट होता है एंड यही है the dark side of fanpages. अब धीरे धीरे इनके जैसे ही फॉलोअर्स बढ़ते हैं, फिर इनके पास स्वाइप अप का ऑप्शन आ जाता है। अब फिर ये लोग पेड प्रमोशन करना स्टार्ट कर देते हैं। अब देखो, पेड प्रमोशन करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन जब आप किसी दूसरे क्रिएटर का नाम लेके अपने फॉलोअर्स बढ़ा रहे हो, फिर आप किसी फ्रॉड एप्लीकेशन को प्रमोट कर रहे हो, वहाँ प्रॉब्लम आ जाती है। एंड फिर मैंने ऐसे भी केसेस देखे हैं जहाँ पर fanpages खुद क्रिएटर बन के ब्रांड्स को अप्रोच करती है एंड फिर बोलते हैं कि हम हम लोग वीडियो बना देंगे एंड पैसे ये लोग अपने जेब में रख लेते हैं। अब ये बहुत गलत चीज़ है, वीडियो भी नहीं आती, क्रिएटर का नाम खराब होता है।
अब ऐसा करना बहुत ही गलत है। लाइक fanpages बनाते हो तुम अपने क्रिएटर को सपोर्ट करने के लिए, लेकिन तुम ऐसे स्कैम कर रहे हो कंपनीज को। और यहाँ ये लोग रुक नहीं जाते। अगर कोई फैन पेज बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक हुआ तो वो अपने पावर को मिसयूज करना स्टार्ट कर देते हैं, जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में दिखाया। दूसरे क्रिएटर्स को ये लोग हेट देना स्टार्ट कर देती है। एंड ये मैंने Twitter पे बहुत ही ज़्यादा देखा है कि जो fanpages होते हैं, लाइक कोई सोचो कि कोई बड़ा स्टार जैसे शाहरुख खान की मूवी रिलीज होने वाली होती है, तो सलमान या अक्षय कुमार के fanpages, एग्जाम्पल देना हो जस्ट, सलमान या अक्षय कुमार के fanpages, ये लोग शाहरुख खान के मूवी को हेट देना स्टार्ट कर देती है एंड अजीब किस्म के हैशटैग्स ट्रेंड करवा देते हैं Twitter पे। तो ये बहुत गलत चीज़ है। एंड अगर और एक सीक्रेट की बात करें तो ये लोग fanpages के फॉलोअर्स बढ़ाने के बाद ये लोग उस अकाउंट को रीब्रांड कर देते हैं एंड फिर उसके बाद ये लोग अकाउंट को एक अच्छे से कीमत में बेच देते हैं। इसलिए आप देखोगे कि बहुत बड़े-बड़े पेजेस स्टोरीज लगाते हैं कि account with 60k followers is available for sale. वो 60k फॉलोअर्स कहाँ से आता है, कभी सोच के देखा है? यही fanpages बना के आता है। आपने इसलिए यूट्यूब पर भी देखा होगा कि बहुत सारे fanpages जो होते हैं वो वेरीफाई भी हो गए हैं, लाइक 1 लाख सब्सक्राइबर्स उनके हो गए हैं। इसलिए लोगों के पास लाइक नॉलेज नहीं है यहाँ पर कि कौन असली है कौन नकली, इसलिए लोग किसी भी मतलब स्टार का फोटो देखते हैं तो वो लोग सब्सक्राइब या फॉलो कर देते हैं। और यहीं पर फेक fanpages को एडवांटेज मिलता है कि लोगों के पास नॉलेज नहीं है कि वो फ़र्क कर सके कौन रियल है और कौन fake. And last but not the least, कभी-कभी कोई fanpages के पीछे कोई पॉलिटिकल पार्टी का आर्टिस्ट भी काम कर रहा होता है। लाइक 10 पोस्ट में एक पोस्ट वो लोग चुपके से पॉलिटिकल डाल देते हैं एंड चुपके से लोगों को इन्फ्लुएंस भी कर देता है। सो उम्मीद है आपको जो मैं बताना चाहता हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा। आज के बाद अगर आप किसी भी फैन पेज को फॉलो करने जाते हो तो ध्यान रखना कि उस फैन पेज का ओनर जेन्युइन फैन हो एंड अपने क्रिएटर को जेन्युइनली सपोर्ट करता हो। एंड ऑफ कोर्स जो fanpages के मालिक है उनसे मैं यही कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आपको जो फॉलोअर्स मिले हैं उनको अपने क्रिएटर को सपोर्ट करने में लगाओ, ना कि दूसरों को हेट करने में। सो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को LIKE, COMMENT, SHARE सब कुछ कर देना। मेरे को इंस्टा, Twitter, Facebook हर जगह पे फॉलो कर देना। आईडी आपको यहाँ पर दिख रही होगी। एंड ऑफ कोर्स मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलना, जो बगल में घंटा आएगा उसको भी दबा देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
इनसे ना होगा ये, इसमें मेहनत है, इनको बैठे बिठाए सब कुछ चाहिए टेबल पे। तेरा भाई सीधी साइन नहीं करता कॉन्ट्रैक्ट पेपर पे, बिना पी।